किसी को भी इतना हक मत दो कि वो फैसला करें कि आपको कब हसना है और आपको कब रोना है तुम चाहते हो कि तुम्हारी आवाज किसी की रूह तक पहुचे तो तुम्हें पुकारना भी रूह से ही होगा दुखी दिल पानी से भरे गिलास की तरह होता है मामूली सी ठेस पर भी छलक पड़ता है लगती है जिनके दिल पर चोट वो आँखों से नहीं रोते जो अपनों के ही नहों पाए वो किसी के नहीं होते रिष्टा दिल से होना चाहिए शब्दों से नहीं नाराजगी शब्दों में होनी चाहिए दिल में नहीं जिन्दगी में तूफान का आना भी बहुत जरूरी होता है तब ही तो पता चलता है कि कौन हाथ पकड़ता है और कौन साथ छोड़ता है किसी को अपना बनाओ तो दिल से बनाओ जुबान से नहीं क्योंकि सुई में वही धागा प्रवेश कर सकता है जिस धागे में कोई गाठ ना हो कश्तियां बज जाती है तूफान में पर हस्तियां डूब जाती है अभिमान में आपके पास ऐसा कोई सपना जरूर होना चाहिए जिसके लिए आपको सुभेश जल्दी उठने का इंतजार हो कमजोर लोग तब रुकते हैं जब वो ठक जाते हैं और विजयता तब रुकते हैं जब वो जीच जाते हैं लोग जब पूछते हैं कि आप क्या काम करते हैं तो असल में वो हिसाब लगाते हैं कि आपको कितनी इज़त देनी है सब दुखदूर होने के बाद मन प्रसन होगा ये आपकी गलत फहमी है मन प्रसन रखिए सब दुखदूर हो जाएंगे किसी का सरल स्वभाव उसकी कमजोरी नहीं होती उसके संसकार होते हैं